Hello friends, welcome to Udaan Infinity YouTube channel. Friends, हम लोग जो है पिछले दो तीन दिन से आपको जो है सी सी ए पी एफ का जो अभी पेपर होकर चुका है उसका सॉल्यूशन आपको बताते आ रहे हैं। वो सॉल्यूशन हम काफ़ी डिटेल वे में आपको एक्सप्लेन भी कर रहे हैं। अभी तक मैंने भी आपको मैथ्स का पेपर करवाया था, आपको ये चीज़ समझ आई होगी कि मैथ्स और रीजनिंग के क्वेश्चन जो है कितनी ईजिली आप टैकल कर सकते थे वहाँ पर। फिर भी चलिए कुछ लोगों ने अगर मिस्टेक कर दी होगी। आज मैं आपके लिए फिजिक्स का जो पोर्शन था उसके सॉल्यूशन लेकर के आया हूँ। तो ये CAPF का मैं आपको फिर से याद दिला दूँ कि CAPF का जो हमारा एग्जामिनेशन हुआ था ये अभी हमारा हमारा हुआ था कब? ये हुआ था हमारा CAPF 20 दिसंबर 2020 को, अभी वो हुआ था तीन चार दिन पहले। मेनली प्रॉब्लम क्या थी मैंने आपको ये भी बताई थी कि इंटरनेट पर हर जगह आपकी इसकी आंसर शीट अवेलेबल थी और काफ़ी जगहों पर जो इसको उन्होंने वीडियो बनाकर भी इसको एक्सप्लेन किया, लेकिन ज़्यादातर जगह प्रॉब्लम क्या है, स्टूडेंट्स क्या बता रहे हैं, उनका कहना है कि उनके आंसर्स जो अलग अलग जगहों पर अलग अलग आंसर मिल रहे हैं, क्योंकि किसी जगह पर कोई आंसर है, किसी जगह पर कोई आंसर है। उससे लोग क्या ये पता नहीं कर पा रहे हैं कि हमारे एग्जैक्ट मार्क्स क्या आने वाले हैं CAPF में, तो इससे इनको एवोल्यूशन की प्रॉब्लम आ रही है। इसीलिए यहाँ पर हमने Udaan Infinity पर क्या किया, हमने डिसाइड किया कि हम जो है चाहे हम 20 के बाद हम एक दिन दो दिन बाद हम सॉल्यूशन देंगे, हमें लेट हो जाए, लेकिन हम सभी सॉल्यूशन डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ देंगे और बिल्कुल वैलिड रीजनिंग के साथ देंगे, जिससे कि ये कोई चांस ही ना रहे इसमें कि कौन सा ऑप्शन गलत है कौन सा सही है। यहाँ से जो आपको मिलेगा हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर मिलेगा, चाहे उसके लिए हमको कहीं से रिसर्च करके वो आंसर देना पड़े। तो इसीलिए जो है यहाँ पर हमें थोड़ा सा इसमें डिले भी हो गया। आज जो हम पोर्शन देखने वाले हैं वो पोर्शन हमारा फिजिक्स का पोर्शन। I am sure आपको बायोलॉजी का पोर्शन ऑलरेडी मिल चुका है, केमिस्ट्री का भी शायद अगर आपको नहीं मिला होगा जल्दी से जल्दी मिल जाएगा। फिजिक्स में जो इस बार नंबर ऑफ क्वेश्चंस आए थे वो थे ट्वेल्व क्वेश्चंस, और ट्वेल्व क्वेश्चंस अगर हैं तो CAPF में आप जानते हैं इंटू टू यानी कि ट्वेंटी फोर मार्क्स का काम आपका यहाँ से हो गया। तो अगर मैं एक चीज़ बताऊँ आपको कि जो मैथ्स से क्वेश्चन थे वो फिफ्टीन क्वेश्चन थे, तो वहाँ से आपके थर्टी मार्क्स हो गए, ट्वेंटी फोर मार्क्स यहाँ से हो गए, तो फिफ्टी फोर मार्क्स तो आपके यहीं से हो गए। फिफ्टी फोर मार्क्स का मतलब होता है कि CAPF का जो एग्जामिनेशन है उसमें जितना कट ऑफ आपको चाहिए उसका फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा आपको सिर्फ क्या है फिजिक्स प्लस मैथ्स दो पोर्शन आपका बना देंगे। अगर आपने वो फिफ्टीन क्वेश्चन करेक्ट कर दिए और ये जो ये वाले आपने ट्वेल्व क्वेश्चन करेक्ट कर दिए, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा यही बन जाएगा, क्योंकि सौ नंबर से ऊपर कट ऑफ जाता नहीं है, one zero two one zero five तक ये कट ऑफ गया, उससे ऊपर गया नहीं कभी। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारा फिजिक्स का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में बोला है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट जो है वो, ये मैं बता दूं पहले, मैं ये जो यूज़ कर रहा हूँ अपना, ये मेरे पास है इस टाइम सेट ए, मैं सेट ए यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पर। अगर आपके पास कोई डिफरेंट सेट हो तो जो है आप उससे उसके हिसाब से देख लेना, सेट ए है ये, ठीक है। सेट ए में जो फिजिक्स से ही यहाँ पर स्टार्टिंग हुई थी। तो यहाँ पर जो फर्स्ट क्वेश्चन था वो क्या था कि अगर कोई ऑब्जेक्ट है वो फ्री फॉल हो रहा है अंडर ग्रेविटी। अब फ्री फॉल जो है देखिए, आपने अगर फिजिक्स यहाँ पर जो कोर्स परचेज किया होगा या कभी देखेंगे आप उसमें, तो आपको क्लियरली पता होगा फ्री फॉल जो है वो किसी भी हाइट से किसी ऑब्जेक्ट को छोड़ने पर होता है।
जब यहाँ पर इस टाइम जो एक्सेलरेशन लगता है that acceleration is equal to g, और जी की वैल्यू क्या होती है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये एक्सेलरेशन इस पर कॉन्स्टेंटली लगता रहता है जब तक कि ऑब्जेक्ट ग्राउंड पर आकर के टकरा ना जाए। हालाँकि ग्राउंड पर टकराने के बाद भी एक्सेलरेशन कांस्टेंट ही रहेगा और चेंज नहीं होगा। तो इसमें लिखा हुआ है कि under the influence of gravity what is correct, zero acceleration always implies zero velocity. Zero acceleration का मतलब क्या हुआ कि अगर कोई ऑब्जेक्ट है वो यहाँ से अगर गिर रहा है, किसी पॉइंट पर अगर उसका एक्सेलरेशन जीरो हो जाए, अब देखिए एक्सेलरेशन जीरो कब हो सकता है, केवल ये जो स्ट्राइक जो हो रहा था ना इस पॉइंट पर, जब ग्राउंड का स्ट्राइक हो रहा था यहाँ पर, यहाँ जीरो एक्सेलरेशन हो सकता है, लेकिन क्या यहाँ जीरो वेलोसिटी होती है? नहीं। जीरो वेलोसिटी तब होती है जब आप ऑब्जेक्ट को यहाँ से छोड़ते हो, उस टाइम पर जीरो वेलोसिटी होती है। जैसे ही आपने छोड़ा वेलोसिटी बढ़ने लगती है, बढ़ने लगती है, बढ़ते बढ़ते लास्ट में ग्राउंड पर जाके इस इंपैक्ट कर जाती है। तो यहाँ पर तो वेलोसिटी हाईएस्ट होगी उल्टा, इस पॉइंट पर आपका एक्सेलरेशन जीरो होगा, वो भी सिर्फ एक इंस्टेंट के लिए, और वहाँ भी वेलोसिटी आपकी हाईएस्ट होगी, जीरो नहीं होगी। तो ये ऑप्शन गलत है आपका। सेकंड ऑप्शन हम देखते हैं क्या है सेकंड ऑप्शन, कि zero acceleration has no relation with the velocity of the object. नहीं, जीरो एक्सेलरेशन का रिलेशनशिप होता है, चाहे आप फ्री फॉल छोड़ो, आप हॉरिजॉन्टल में भी देख लो, हॉरिजॉन्टल में भी जीरो एक्सेलरेशन का मतलब क्या हुआ कि ए अगर जीरो है तो इसका मतलब ये हो गया कि चेंज इन वेलोसिटी जो है, एक्सेलरेशन क्या होता है, change in velocity with respect to time, तो यानी कि delta v upon delta t ये ये जीरो होगा, we zero नहीं होगा, delta v upon delta t zero होगा, यानी टाइम के साथ वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही है, तो वेलोसिटी इज कांस्टेंट। तो क्या इसका रिलेशनशिप नहीं होता? नहीं, रिलेशनशिप होता है कि इसका जो वेलोसिटी के साथ रिलेशनशिप है, ठीक है। थर्ड लिखा है कि इस zero velocity at any instant necessarily means zero acceleration at that instant. इसका मीनिंग ये कह रहा है कि अगर कहीं पे वेलोसिटी जीरो है तो वहाँ पे एक्सेलरेशन भी जीरो होगा। जरा इस पॉइंट को देखिए जहाँ से हमने छोड़ा था ऑब्जेक्ट को स्टार्टिंग में, यहाँ पर इस टाइम वेलोसिटी जीरो है क्योंकि ऑब्जेक्ट तो अभी आपके हाथ में जस्ट छोड़ा है, अब ये वेलोसिटी को गेन करना स्टार्ट करेगा, बट यहाँ से जब आपने छोड़ दिया इसको तो एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन तो तुरंत इसको मिलने लग गया ना 9.8 का। इवन जो ऊपर आपने ऑब्जेक्ट लेके जब खड़े हो आपने छोड़ा नहीं तब भी एक्सेलरेशन लग रहा है उसके ऊपर, तो जीरो वेलोसिटी का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता। जो लास्ट ऑप्शन है हमारा क्या है, acceleration is constant all throughout the free fall. ये मैंने आपको स्टार्टिंग बोल दिया, यहाँ से लेके जब तक ग्राउंड पे स्ट्राइक नहीं कर जाता एक्सेलरेशन आपका 9.8 मीटर पर सेकंड बना रहेगा। तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है कि एक्सेलरेशन जो है पूरे टाइम पर वो कांस्टेंट रहता है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, two magnetic field lines produced by the same source. अब इसको देख लीजिए, एक सोर्स क्या है, हमने कोई मैग्नेट कंसीडर कर ली, मैग्नेटिज्म में यहाँ पर आपको एक्सप्लेन भी किया होगा अच्छे से उस वीडियो में फिजिक्स की में। तो ये नॉर्थ साउथ अगर पोल है यहाँ पर, तो आपको पता है मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स इस तरह से बनती हैं। यहाँ पर आप क्या है, ये नीचे की मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स भी बना लो। तो पहली चीज़ तो क्या है कि जब हम डायग्राम के पर्पज से दिखाते हैं तो हमारे पास मैग्नेट छोटी होती है, तो यहाँ आपको लग सकता है शायद ये एक पॉइंट से स्टार्ट है और एक पॉइंट पे खत्म है, लेकिन नहीं, ये एक्चुअल में एक वाइड एरिया से स्टार्ट हो रही है, यानी एक यहाँ से स्टार्ट है, दूसरी यहाँ से होगी, तीसरी यहाँ से होगी, क्योंकि जो आपका नॉर्थ पोल है छोटा नहीं होता, इतना बड़ा नॉर्थ पोल होता है आपका, ये पूरी मैग्नेट इतनी बड़ी होगी, तो ये अलग अलग पॉइंट से स्टार्ट होती हैं, ठीक है।
तो अब क्या है, पहली बात तो कि यहाँ जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स आप यहाँ देख रहे होगे, ये हमेशा ऐसे ऐसे करके जाती है, लेकिन कभी भी कोई एक दूसरे को कट नहीं कर रही है। तो कट नहीं कर रही है तो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो यहाँ पर पहली बार में करेक्ट हो गया, दे नेवर इंटरसेक्ट। और ये प्रिंसिपल तो हंड्रेड परसेंट है कि कोई भी आप अगर आपको फिजिक्स पढ़ा रहा है, कोई भी, चाहे आपने यहाँ से पढ़ा हो कहीं भी, कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कभी इंटरसेक्ट नहीं करती, ये पॉइंट आपको जरूर नोट डाउन करवाया जाता है। और उसका रीज़न भी क्या है, रीज़न आपको पता है, आपने अगर कोर्स वीडियो में देखा होगा कि ये जो है मैग्नेट यहाँ से यहाँ से आता है, मैग्नेट को रन कराते हैं, मैग्नेट का डायरेक्शन जिस हिसाब से नॉर्थ पोल को पॉइंट करते हैं हम उस हिसाब से करते हैं। अब मैग्नेट कभी भी एक टाइम पर दो नॉर्थ पोल नहीं दिखा सकती, इसलिए ये इंटरसेक्ट कभी नहीं करती। सेकंड क्या है, can originate from the same point. ये दोनों मैंने पहले ही बता दिया कि हमें देखने में लगता है थ्योरेटिकली, बट क्या प्रैक्टिकली वो मैग्नेट इतनी बड़ी होती है, ये ना एक पॉइंट से स्टार्ट होते हैं ना एक पॉइंट पर खत्म होते हैं। और can intersect depending upon the situation, ऐसा तो कुछ भी नहीं है, इसमें कोई सिचुएशन नहीं हो सकती, हर केस में इंटरसेक्ट कभी भी नहीं करेंगे। थर्ड देखते हैं, which one of the following statements regarding Fleming's rule is correct. यहाँ पर कई लोगों को क्वेश्चन हो गया, इसमें जो है थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था। अब फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल का क्या है, देखिए एक्चुअल में कंफ्यूजन हुआ था फ्लेमिंग के दो रूल को लेकर के। एक तो होता है आपका फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल, जिसको मैं बोल देता हूँ शॉर्ट में एफ एल एच रूल, और एक होता है आपका फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल। अगर यहाँ पर ये ऑप्शन में राइट हैंड रूल ना होता तो लोगों का कंफ्यूजन ना होता, बट इसमें कईयों का कंफ्यूजन हो गया। अब क्या कंफ्यूजन हुआ देखिए, फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल जो है वो तब लगता है जब यहाँ पर आपकी कोई मैग्नेट है ऑलरेडी, ये मैग्नेट है और इधर से आपका कोई जा रहा है करंट कैरिंग कंडक्टर, सपोज करिए ये ये करंट कैरिंग कंडक्टर है। करंट कैरिंग कंडक्टर को पढ़ाते टाइम नॉर्मली लोग कॉपर वायर ऐसी चीज़ लेते हैं, इसलिए उसको मैंने रेड कलर में कर रहा हूँ। बाकी जो कुछ सर्किट के पार्ट होंगे, बैटरी वैटरी जो कुछ भी लगा होगा वो सब मेरा ब्लैक पार्ट में है, ठीक है। अब यहाँ देखिए कि जो इस पर फोर्स लग रहा होगा, इस करंट कैरिंग कंडक्टर पर जो फोर्स लग रहा होगा, इसकी वजह से डायरेक्शन उसका कुछ भी हो, वो डायरेक्शन पता करने का तरीका होता है लेफ्ट हैंड रूल। यानी ये क्या है कि एक ये अगर ये मैग्नेट है तो इसकी बन रही होगी एक यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड, और इस मैग्नेटिक फील्ड के, की वजह से इस करंट कैरिंग कंडक्टर पर रेड पोर्शन जो है यहाँ पर, इस पर जो फोर्स लग रहा होगा उस फोर्स का डायरेक्शन, अमाउंट नहीं, केवल डायरेक्शन दिखाता है हमारा फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल, ठीक है। लेफ्ट फ्लेमिंग जो राइट हैंड रूल है उसका उल्टा करता है, इसका उल्टा यानी कि अब क्या है हमारे मैग्नेट, हम क्या आ जाते हैं ईएमआई पे अगर हम आ जाते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, यानी वहाँ पर इंड्यूस करंट बनना है। तो इंड्यूस करंट में क्या होता है कि एक उसमें भी सेम सिमिलरली हमारा ये रहता है, एक हमारी रहती है मैग्नेट, अब ये परमानेंट ले लो आप या वैसी ले, वैसी भी ले सकते हो आप मैग्नेट जो इलेक्ट्रोमैग्नेट होती है, और एक हमारे क्या रहता है यहाँ पर एस में भी कॉपर का पोर्शन या कोई कह सकते हैं कि करंट कैरिंग कॉइल रहता है। तो इस केस में रखता है, लेकिन इस केस में आपको क्या अंदाजा देना है, यहाँ पर वर्ड है E M I, electromagnetic induction, तो यहाँ क्या मिलेगा, यहाँ इंड्यूस्ड करंट। तो अगर मैं बाई चांस इस करंट कैरिंग कॉइल को, बाई चांस इस करंट कैरिंग कॉइल को मैं ये बोल भी देता हूँ कि ये आ, क्या बोलते हैं, ये मेरी करंट कैरिंग कंडक्टर है, तो वहाँ मुझे ये बोलना गलत होगा, मुझे बोलना पड़ेगा इंड्यूस्ड करंट कैरिंग कंडक्टर है। इसको लेके कंफ्यूजन हो गया कि कईयों को लगा कि भाई ये तो जो है मैग्नेटिक फील्ड पहले से है और उसमें करंट कैरिंग कंडक्टर रखा है तो राइट हैंड होना चाहिए, लेकिन नहीं, ये क्या जो है यहाँ पर, ये फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल यहाँ पर होगा, ये वाला ऑप्शन आपका ऑप्शन ए।
बाकी ऑप्शन सी और डी में तो ये ऐसे ही था, फालतू के ऑप्शन थे कि यहाँ पर आपको दिया हुआ था find the direction of force on current carrying conductor, तो दोनों यूज़ कर सकते हैं, ऐसा तो कोई लॉ फिजिक्स में होता ही नहीं है, आप दोनों को यूज़ कर लो। और ऑप्शन डी था कि इनका कोई रिलेशन नहीं होता, नहीं रिलेशन होता है, आपको बताइए। ए और बी में कंफ्यूजन था, उसमें मैंने बता दिया ए आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं which one of the following statements regarding motion is correct. तो मोशन के बारे में दिया हुआ all the periodic motions are necessarily simple harmonic, ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसा आप देख सकते हैं कि अगर कोई पर्सन है, कोई पर्सन है, अगर, अगर कोई पर्सन एक, एक ग्राउंड के जो एक रनिंग ट्रैक है वहाँ पर दौड़ रहा है बार बार, यहाँ से यहाँ तक चक्कर लगा रहा है, तो इसका पीरियोडिक मोशन हुआ। पीरियोडिक क्या हुआ, क्योंकि एक फिक्स पीरियड है कि वो हर टेन मिनट्स में सपोज करिए वो एक राउंड कंप्लीट करता है, तो अगर वो पर्सन जो इतना थका हुआ नहीं है तो तीन चार राउंड तक उसकी पीरियोडिक मोशन रहेगी, थक जाएगा तो उसके बाद हो सकता है टेन से ट्वेल्व मिनट्स पहुँच जाए, तब ये पीरियोडिक नहीं रहेगी। तो पीरियोडिक का मतलब क्या हो गया, ये आपने उस टाइम पे पढ़ा भी होगा। पीरियोडिक का मीनिंग क्या हो गया कि, अ, जो भी मोशन जो है uniform motion within the same same time, uniform motion within same time intervals, same time intervals, ठीक है, ये आपका हो गया। तो ये इस तरह से रहेगा, ठीक है, इसको बोलते हैं पीरियोडिक मोशन। पर ये क्या पीरियोडिक, ये पीरियोडिक के साथ में सर्कुलर है, क्या इसमें कहीं भी ऐसा है सिंपल हार्मोनिक मोशन है? नहीं है ऐसा कुछ भी। तो फर्स्ट ऑप्शन तो आपका इनकरेक्ट है। सेकंड क्या है, all the simple harmonic motions are necessarily periodic, यही आपका राइट ऑप्शन है। देख लीजिए कैसे। तो सपोज करिए ये आपका यहाँ पर आ गया एक सिंपल हार्मोनिक मोशन, आपको पता है सिंपल हार्मोनिक मोशन जो होता है एच एस एम, ये हमारा पेंडुलम में होता है और ज़्यादातर हमारे ऑसिलेटिंग ऑब्जेक्ट्स होते हैं इनमें होता है, स्प्रिंग में भी होता है। तो ये एस एच एम जो है यहाँ पर सिंपल हार्मोनिक मोशन, इसको हम बोलते हैं सिनुसॉइडल वेव, वेव पे काम करता है। सिनुसॉइडल वेव पे, सिनुसॉइडल वेव का मतलब आपको पता होगा, यहाँ के कोर्स में सर ने अच्छे से बताया होगा आपको कि ये जो सिनुसॉइडल वेव है ये आपकी साइन वेव की तरह काम करती है। तो यहाँ हो गया आपका ये साइन, साइन थीटा, यहाँ हो गया आपका थीटा, इस तरह से आपकी वेवें चलती है। ये सारे फिक्स टाइम पीरियड रहते हैं। तो ये क्या है आपकी पीरियोडिक मोशन हो गई। सभी ऑसिलेशंस वैसे भी पीरियोडिक, पीरियोडिक ही होते हैं। ऑप्शन जो है सी आपका करेक्ट हो गया। उसके बाद लिखा हुआ है there is no correlation between, नहीं इनमें कोरिलेशन होता है, और relation between simple harmonic and periodic motion depends on mass of the object, नहीं मास पे भी डिपेंड नहीं करता है, क्योंकि सिंपल हार्मोनिक मोशन का जो है मास की वजह से वो वेव ज़्यादा वाइड हो सकती है, वेव ज़्यादा पतली हो सकती है, लेकिन मास कम ज़्यादा होने से ऐसा नहीं है वो पीरियोडिक नहीं बनेगी, पीरियोडिक तब भी बनेगी। फिफ्थ देखिए, the radar used by police to check over speeding vehicles, ये भी क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा ऐसा था जिसने काफ़ी सारे बच्चों को कंफ्यूज किया, बहुतों ने इसके आंसर गलत मार्क किए। अब देखिए इसको ध्यान से, यहाँ पर क्या है, वैसे तो मैं डायरेक्टली आंसर बताऊँ तो डॉपलर इफेक्ट हो गया, और आप बिना रामन इंडक्शन कूलाम इफेक्ट इनको जाने बिना आप इसको टिक कर सकते थे, और यही आपसे एक्सपेक्टेड भी था। यूपीएससी ने यहाँ पे ये नहीं एक्सपेक्ट किया था रामन इफेक्ट को स्टडी करें, भाई रामन इफेक्ट तो वो था जिसके लिए सीवी रामन को नोबेल मिल गया था, तो ऐसा नहीं था कि आपको वो स्टडी करना था, आपको यहाँ सिर्फ ये जानना था डॉपलर इफेक्ट क्या है, केवल इतना जानते तो एक डायरेक्ट कर सकते थे। पर मैं तीनों को भी एक्सप्लेन कर दूँगा अभी।
सबसे पहले तो हम देखते हैं हमारा डॉपलर इफेक्ट क्या है। तो डॉपलर इफेक्ट आपको पता है उस चीज़ में यूज़ होता है जब कोई ऑब्जेक्ट है, अगर साउंड प्रोड्यूसिंग ऑब्जेक्ट वो किस, किसी स्पीड से हमारे पास आ रहा है तो उसकी साउंड जो है उसकी स्पीड के हिसाब से हमें जल्दी या बाद में सुनाई पड़ सकती है। इसके लिए जो फॉर्मूला यूज़ होता है, फॉर्मूला क्या होता है इसके लिए, वो फॉर्मूला होता है F naught equals to V plus V naught upon V plus V S upon F S, sorry into F S. ये आपका फॉर्मूला मिलता है। फॉर्मूला जो है डॉपलर इफेक्ट में आपको सर ने कोर्स में पढ़ाया भी है। अब जो है ये हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर आपको टर्म्स पता होंगे कि एफ नॉट क्या होता है, frequency of observer, frequency of observer, observer मतलब वो पर्सन जो कि साउंड को सुन रहा है। We not जो होता है वो क्या होता है, वेलोसिटी ऑफ ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर, और क्या होता है आपके वी एस, इसी तरह से क्या हो जाएगा वेलोसिटी ऑफ सोर्स हो जाएगा आपका, यानी कि जो साउंड प्रोड्यूसिंग सोर्स है, ठीक है। और ये जो आपका एफ एस है ये हो जाएगा आपका क्या, फ्रीक्वेंसी ऑफ सोर्स। तो ये सारे टर्म्स ही आपको सबने एक्सप्लेन किए होंगे। यहाँ से आपको क्लियरली पता चल रहा है कि अगर कोई हाई स्पीड कार सामने से आ गई, ठीक है, कोई हाई स्पीड कार अगर आपकी सामने से आ गई तो उस कार की जो रनिंग की साउंड होगी, इसके इंजन की जो साउंड होगी, या फिर अगर उसकी अपनी साउंड को कितना ही साइलेंट भी कर ले अगर किसी तरह से, तो वो एयर का जो फ्रिक्शन है उसकी वजह से साउंड प्रोड्यूस होगी। क्योंकि वो हाई स्पीड से है तो यहाँ पर अगर कोई पुलिस पर्सन खड़ा है या पुलिस पर्सन की जगह उसने अपना राडार लगा रखा है तो वो राडार कैच कर लेगा कि नॉर्मल कार्स की साउंड जो सपोज करिए स्पीड की लिमिट हो गई 80 किलोमीटर पर आवर, तो जो 80 किलोमीटर पर आवर तक के अंडर में है वो ऑब्जेक्ट इतना दूर है तो उसकी साउंड इतनी देर में सुनाई पड़ेगी, लेकिन जो हाई स्पीड है उसके लिए वो साउंड जो है उसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा सुनाई पड़ेगी। तो उसके लिए क्या है, जो हाई स्पीड कार आ रही होगी उसके लिए, क्योंकि ये उसकी वेलोसिटी ज़्यादा हो जाएगी तो उसकी फ्रीक्वेंसी हमें ज़्यादा सुनाई पड़ेगी, तो वो ज़्यादा फ्रीक्वेंसी को वो कैच कर लेंगे, जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी वो राडार में कैच हो जाएंगी और पुलिस को पता लग जाएगा कि ये, ये व्हीकल ओवर स्पीडिंग है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इस तरह से डायरेक्टली इसको टिक कर सकते थे। अब मैं बाकी की बात कर रहा हूँ तो रमन इफेक्ट आपको पता है, रमन इफेक्ट में क्या होता है कि यहाँ पर हमारी रेज कुछ जो छोड़ी जाती हैं, ये प्रिज्म के ऊपर उन्होंने एक्सपेरिमेंट करके बताया था, रेज जो छोड़ी जाती हैं, तो ये जो पार्ट बहुत ही शॉर्ट में बता रहा हूँ रामन इफेक्ट को, यहाँ से जब ये रेज ऐसे करके निकलती हैं तो इनका क्या होता है, बोला था रामन इफेक्ट में उन्होंने बताया था कि जो इसके फोटोन पार्टिकल्स होते हैं लाइट की, फोटोन पार्टिकल्स होते हैं, they do the inelastic collision. ये कंक्लूजन नहीं है, ये तो बेसिक है उसका रामन इफेक्ट का, वो इनइलास्टिक कोलिजन करते हैं, इसको लेकर के रामन इफेक्ट था, उसका यहाँ पर कुछ भी मतलब नहीं है, क्योंकि आपकी कार से जो लाइट निकल रही है उसको लेकर कोई राडार आपको कैच नहीं कर पाएगा। अगर ऐसा होता तो दिन के टाइम में तो कोई हेडलाइट ऑन ही नहीं रहती है। इंडक्शन इफेक्ट आपको पता है, इंडक्शन इफेक्ट क्या होता है कि जब हमारा मैग्नेट की वजह से हमारा इंडक्शन हो जाता है। हालांकि केमिस्ट्री, अगर इंडक्शन इफेक्ट को आप एक्चुअल में देखो, क्योंकि यहाँ इन्होंने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन नहीं लिखा है, इंडक्शन लिखा है। इंडक्शन इफेक्ट का एक्चुअल में मतलब क्या हो गया, केमिस्ट्री वाला इंडक्शन, जो इंडक्शन का बॉन्ड वॉन्ड बनता है। तो आपको अगर नहीं हो तो अपने केमिस्ट्री वाले जो सर होंगे वहां पर आपको भी पूछना कि इंडक्शन इफेक्ट का क्या मीनिंग है। कूलम इफेक्ट क्या है, कूलम इफेक्ट आपको पता है, दो चार्ज अगर रखें, दो पॉइंट चार्ज है, क्यू वन क्यू टू, इनके बीच में जो फोर्स लगता है that force is what, वो फोर्स कितना होता है, फोर्स होता है वो K Q one Q two upon R square. ये फोर्स भी आपने जरूर पढ़ा होगा, तो कूलम्ब इफेक्ट भी इसका आंसर नहीं है क्योंकि इसमें चार्ज वाली कोई बात ही नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is regarding the Newton's third law of motion is not correct. गलत इसमें पूछा था, गलत कौन सा होगा? तो आपको पता है पहली चीज़ तो कि force never occur singly in nature, है ना, यानी फोर्स जो है अभी आप एक फोर्स लगाते हैं तो ऐसा नहीं है सिंगल है, उसका एक पेयर बनता है। सिंगली इन नेचर का मतलब पेयर बनता है, यहाँ पे ये कहना चाहता है। तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है भाई। न्यूटन की जो थर्ड लॉ उसका नाम ही है एक्शन रिएक्शन पेयर, या फिर every action has an equal and opposite reaction, तो वहाँ पे पेयर बनता है फोर्सेस का, तो ये आपका इनकरेक्ट नहीं हो सकता, ये करेक्ट है, तो ये आंसर नहीं होगा। When the earth pulls a stone downwards due to gravity, the stone exerts a force on the earth. यानी अर्थ क्या करती है कि अगर किसी स्टोन को अपनी तरफ नीचे खींचती है तो स्टोन भी उस पर फोर्स लगाता है, बिल्कुल स्टोन पर फोर्स लगाता है। बट यहाँ कईयों को कंफ्यूजन क्या हो गया था ऑन द अर्थ की वजह से। कंफ्यूजन क्या लोगों को हो रहा था इसमें, उनके कॉन्सेप्ट जिनके क्लियर नहीं थे उनको कंफ्यूजन था, उनको क्या लग रहा था कि अगर ये मेरी अर्थ हो गई यहाँ पर, ये जो सर्किल है सपोज करिए अर्थ है, उनको लग रहा था अगर कोई स्टोन यहाँ पर है, अर्थ अगर इस स्टोन को नीचे खींच रही है तो ऑन द अर्थ, यानी स्टोन फोर्स पर फोर्स कैसा लगा रहा है अर्थ पे, स्टोन लगा रहा है अर्थ पे force on the on the earth, तो मतलब उन्हें लग रहा था कि स्टोन ऐसे फोर्स लगाएगा, तो ये गलत हो गया। लेकिन ये गलत नहीं है, फोर्स ऑन द अर्थ का मतलब हो गया पुलिंग फोर्स भी लगा सकता है और पुशिंग फोर्स भी, यानी फोर्स ऑन द अर्थ का मतलब ये भी हो सकता है वो अर्थ को पुल कर रहा है अपनी तरफ। फोर्स ऑन द अर्थ का मतलब ये भी हो सकता है कि स्टोन जो है अर्थ को अपनी तरफ पुल कर रहा है। तो ऑन द अर्थ लिखने से गलत नहीं होगा, और इंटरनेट पर भी आपको कई जगह मिल जाएगा। CAPF के सॉल्यूशन में कईयों ने बी ऑप्शन को बता दिया सही, लेकिन ये तो सही, लेकिन ये गलत स्टेटमेंट नहीं है, ये सही स्टेटमेंट है, ये, ये हमारा ऑप्शन नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर ऑन द अर्थ का मतलब कहीं से भी मैंने फिर बता रहा हूँ, स्टोन अगर फोर्स लगा रहा है ऑन अर्थ तो इसका मतलब ये नहीं है कि अर्थ को नीचे प्रेस कर रहा है। फोर्स पुलिंग हो या फोर्स पुशिंग हो, दोनों को हम यही बोलते हैं कि फोर्स ऑन अर्थ लगाया जा रहा है। जैसे एक ऑब्जेक्ट ए बी पे फोर्स लगाए तो ऑन द अर्थ उसको force by object A on object B यही बोला जाता है। तो ये ऑप्शन भी जो है आपका नहीं हो सकता क्योंकि ये भी करेक्ट ऑप्शन है। फिर थर्ड दिया there is a cause effect relationship implied in the third law. Third law में एक कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप के बारे में बताया गया, ये कह रहा है वो कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप मतलब आपने फोर्स लगाया उसकी वजह से एक इफेक्ट मिला, ठीक है, हाँ कुछ ना कुछ कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप के बारे में बताया गया है। लेकिन यहाँ पर एक डाउट आ सकता है, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था। कॉज इफेक्ट को एक्चुअल में जो बोलना चाहिए मेरे हिसाब से जो सही टर्म है वो सही टर्म यहाँ पर होता है क्या, एक्शन रिएक्शन पेयर। ये मैंने अभी अभी बताया भी आपको, थर्ड लॉ को हम एक्शन रिएक्शन पेयर बोलते हैं, तो कॉज इफेक्ट की जगह एक्शन रिएक्शन बोलना चाहिए था, क्योंकि अगर मैं किसी दीवार को फोर्स लगा रहा हूँ और दीवार मेरे ऊपर फोर्स लगा रही है तो ना तो मैं दीवार पे इफेक्ट क्रिएट कर पा रहा हूँ ना दीवार मेरे ऊपर, तो इफेक्ट वर्ड मेरे हिसाब से गलत है। बट क्योंकि यहाँ यूपीएससी है तो आपको लास्ट ऑप्शन भी देखना है। लास्ट ऑप्शन में क्या लिखा है, there is no cause effect relationship, यानी वो कह रहे हैं कोई कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप किसी तरह का है ही नहीं थर्ड लॉ में। ऐसा नहीं है, अगर दीवार की जगह मैं कोई ऑब्जेक्ट ले लूँ जिसको मैं मूव कर सकता हूँ तो वहाँ कॉज है, मैं उस पर इफेक्ट डाल पा रहा हूँ। तो ये ऑप्शन ही होगा जो गलत, जो सॉरी जो आपका गलत ऑप्शन है कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप के बारे में। क्या थर्ड लॉ बिल्कुल नहीं बताता, नहीं बताता है, तो ये ऑप्शन गलत ऑप्शन है, यानी हमारे लिए सही ऑप्शन है, नॉट करेक्ट है, तो ये हमारे लिए गलत है। तो यहाँ एनालिसिस बहुत जरूरी थी आपकी तीनों को लेकर के, ए बी सी तीनों को लेकर के कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी यहाँ पे बहुत जरूरी थी।
चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्या कि यहाँ पर पूछा गया है हमसे, एक ही क्वेश्चन इसको अब इस पेज पर आपको मिलेगा फिजिक्स का, वो ये है कि कौन सी इसमें से ऐसा बल्ब हो, कौन सी इसमें से ऐसे गैस होती है जिससे कि जब इलेक्ट्रिसिटी पास कराई जाती है तो वो रेड लाइट प्रोड्यूस करती है। तो आप सभी को पता होगा, ये बहुत ही सिंपल था, इसमें फिजिक्स जानने की भी जरूरत नहीं थी। दुकानों पर, बाहर आपने शोरूम पर, डिस्प्ले बोर्ड्स पर आपने देखे होंगे नियॉन बल्ब्स, नियॉन गैस वो आंसर है इसका सही, ठीक है। अब इसका रीजन क्या है, क्यों प्रोड्यूस करती है, ये तो आप अपने केमिस्ट्री पे पढ़ लेना, पर अभी तो मैं सिर्फ शॉर्ट में आपको इतना बता रहा हूँ कि नियॉन गैस का आपको पता होगा। नियॉन गैस के लिए हम मानते हैं कि बल्ब को है, अगर उस बल्ब को ज़्यादा जूम कर दूँ, मैंने एक चैम्बर मान लिया उसे, तो यहाँ सपोज करिए आपकी नियॉन भरी हुई है, इस नियॉन में क्या होता है, अगर मैं इसके एक एंड पर, एक एंड पर यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी पास करा दूँ और एक एंड पर जो है यहाँ से ऐसे कनेक्ट कर दूँ, करंट हमारा ऐसे फ्लो होगा, ऐसे वापस जाएगा, तो इसमें क्या होगा, यहाँ अंदर यहाँ हो जाता है आयोनाइजेशन। कॉन्सेप्ट ये आपको जरूर, अगर आपने यहाँ का कोर्स परचेज किया है तो आपको कॉन्सेप्ट जरूर मिल गया होगा। आयोनाइजेशन की वजह से क्या होता है, इसके पार्टिकल्स आयोनाइज होने के बाद कलर प्रोड्यूस करते हैं। क्या दुकानों पर जो डिस्प्ले बोर्ड होते हैं उनमें नियॉन यूज़ होता है सिर्फ? नहीं, क्योंकि सिर्फ नियॉन यूज़ होता है तो वो रेड कलर के ही होते हैं सारे। नियॉन का नेचर रेड होता है, लेकिन वहाँ और भी कुछ गैसेस कम अमाउंट में मिक्स होती हैं, कुछ येलो प्रोड्यूस करती हैं, कुछ ब्लैक प्रोड्यूस करती हैं। तो ऐसा नहीं है कि नियॉन के साथ ही खासियत है, नियॉन इसका सही आंसर हो जाएगा। और इसमें कोई भी क्वेश्चन जो है फिजिक्स का नहीं था। नेक्स्ट देखते हैं कौन सा क्वेश्चन था हमारे, अभी तक हमारे कितने हो गए, आठ क्वेश्चन शायद हमारे हो चुके हैं यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा, इसमें क्या है, इसमें आपको कई सारे फिजिक्स के क्वेश्चन मिले थे, देखिए ये देखिए यहाँ पर। अब क्या है यहाँ पर देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन हमारा, an electron and a photon have the same de Broglie wavelength, ठीक है। डी ब्रॉगली वेवलेंथ अगर आपने स्टडी किया होगा तो आपको पता होगा कि भाई डी ब्रॉगली वेवलेंथ क्या होता है, lambda equals to h upon p. यहाँ पे एच क्या हमारा प्लैंक्स कांस्टेंट, लैम्डा क्या है हमारी de Broglie wavelength. De Broglie wavelength जो लिखी हुई है वो यही है लैम्डा। एच क्या हमारा, एच हमारा प्लैंक्स कांस्टेंट होता है, पी क्या होता है, पी होता है लीनियर मोमेंटम। अब इसमें बोला गया कि जो है एक इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की डी ब्रॉगली वेवलेंथ सेम है, तो lambda of electron equal to lambda of proton हो जाएगा। लैम्डा ई की मतलब वैल्यू हो गई एच अपॉन पी, यानी momentum of electron, h upon P P, P P मतलब मोमेंटम ऑफ प्रोटॉन। अब यहाँ से आपको अगर लीनियर मोमेंटम का फॉर्मूला पता होगा तो आप पुट कर सकते हो। एच एच तो कैंसिल आउट हो गया, उसको तो मैं हटा ही देता हूँ। एच एच हो गया आपका कैंसिल आउट। एच के आगे मैंने ई और पी क्यों नहीं लिखा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन है प्लैंक्स कांस्टेंट है, नाम में ही कांस्टेंट है, हर चीज़ के लिए हर मटेरियल के लिए कांस्टेंट रहेगा। अब यहाँ पर इसको आप लिख सकते हो क्या, पी का मतलब हो गया एम इंटू we. भाई पी का आपको फॉर्मूला पता होगा, लीनियर मोमेंटम क्या होता है हमारा, m into v, mass into velocity. Mass of electron into velocity of electron equal to mass of proton into velocity of proton. यहाँ से जो है अगर हम देख लेंगे कि या, पहली बात तो यहीं से हमें कंक्लूजन मिल जाता है कि उनका मोमेंटम इक्वल होना चाहिए, ठीक है। अब जो है इसको आप डिटेल में भी जाके देख लो तो आपको पता चलेगा कि मास और वेलोसिटी का प्रोडक्ट इक्वल होना चाहिए। क्या सिर्फ मैं वेलोसिटी वेलोसिटी इक्वल कर दूं तो काम हो जाएगा? हाँ हो जाएगा तब, लेकिन दोनों के मास भी इक्वल हो जाएंगे। लेकिन क्या प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन का मास इक्वल हो सकता है?
कभी नहीं हो सकता। जब वो नहीं हो सकता तो उनकी वेलोसिटी भी इक्वल नहीं हो सकती, और जब ऐसा नहीं हो सकता तो आपका स्पीड गया, ठीक है, स्पीड गया साथ में एनर्जी भी गया। क्यों एनर्जी गया? क्योंकि काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, हाफ एम वी स्क्वायर। अगर आप हाफ एम वी स्क्वायर कर रहे हो तो इसका मतलब आप कह रहे हो भाई मास भी इक्वल है, वेलोसिटी भी इक्वल है, तो एनर्जी भी इक्वल हो जाती। लेकिन अब स्पीड ही इक्वल नहीं है तो मास नहीं होगा, मास नहीं होगा तो एनर्जी नहीं होगी, ये भी गया। आपका क्या हो जाएगा आंसर, लीनियर मोमेंटम हो जाएगा, लीनियर मोमेंटम यहाँ पर आंसर आ जाएगा। अब बात रही कोई यहाँ पे ये भी कह सकता है कि सर लीनियर मोमेंटम में अगर मैं आर का मल्टीप्लाई कर दूँ तो वो एंगुलर मोमेंटम बन जाता है ओमेगा, तो फिर आपने ऐसा क्यों बोला कि एंगुलर मोमेंटम इक्वल नहीं हो सकता? ये भी तो सही ऑप्शन है। हाँ बिल्कुल ही सही ऑप्शन है, लेकिन एंगुलर मोमेंटम का कॉन्सेप्ट कब आता है? जब हम कहीं सर्कुलर मोशन करते हैं, रोटेशनल मोशन करते हैं। यहाँ किसने बोला है कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की जो है सर्कुलर मोशन हो रही है, तो आपको यह हॉरिजॉन्टल के हिसाब से भी मान के चलना पड़ेगा कि हर केस में जो आंसर सही है वही आंसर यूपीएससी में सही माना जाता है, जो हर केस में सही है, एक दो केस की बात यहाँ पे नहीं होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, oil and water do not mix. अब देखिए इसका सिंपल सा आंसर था सरफेस टेंशन। सरफेस टेंशन का कॉन्सेप्ट क्या था, बहुत शॉर्ट में एक्सप्लेन करूंगा मैं, ज़्यादा डिटेल में जाऊंगा नहीं। आपको पता है अगर कोई कंटेनर है तो उस कंटेनर में क्या होता है, सरफेस टेंशन दो तरह से लग सकता है, दो तरह से हो सकता है उस उस कंटेनर में, लेकिन कब लगेगा, जब आप उसमें किसी चीज़ को फिल आउट करोगे, जैसे मैंने यहाँ इसको फिल आउट कर दिया। अब सरफेस टेंशन जो है वो दो तरह से लग सकता है, एक होता है हमारा कोएसिव फोर्स, एक होता है हमारा अडेसिव फोर्स। अडेसिव फोर्स का मतलब हो गया इस कंटेनर के कंटेनर के साथ किसी लिक्विड का चिपक जाना, वो हो गया हमारा अडेसिव फोर्स। अगर कंटेनर के अंदर जो लिक्विड है आपस में चिपक जाए तो बोलता है कोएसिव फोर्स। अब देखिए जरा कि लिक्विड और वाटर और जो है ऑयल, तो यहाँ पर एक जगह वाटर हो गया, अब ऊपर समझिए मैंने इसमें ऑयल डाल दिया है, ये ब्लू कलर का जो है इसमें ऑयल हो गया। अब ये ऑयल जो ऊपर रहता है हमेशा, ये कभी वाटर के साथ मिक्स नहीं होता। मिक्स क्यों नहीं होता, यानी कि समझ लो इनकी क्या कोएसिव फोर्स बहुत ज़्यादा है, जो रिपेलिंग कोएसिव फोर्स है, चिप यानी आपस में उनको चिपका नहीं रही है, उनको दूर कर रही है, वो फोर्स इनमें बहुत ज़्यादा है। कोएसिव फोर्स की वजह से एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं, ठीक है। तो क्या हो गया इसका आंसर, सिंपल से इसका आंसर हो गया सरफेस टेंशन। उन्होंने डिटेल में ज़्यादा गए नहीं थे। वॉल्यूम इफेक्ट, वॉल्यूम इफेक्ट तो एक बोगस टर्म है, क्योंकि इस टर्म का कोई मीनिंग ही नहीं होता वॉल्यूम इफेक्ट का। शीयर स्ट्रेन की बात करो तो शीयर स्ट्रेन ऑब्जेक्ट की जो है लेंथ को बढ़ाता है, कम ज़्यादा करता है। यहाँ लिक्विड डालने से ऐसा कुछ नहीं है कि वाटर के अंदर शीयर स्ट्रेन बढ़ जाएगा, वाटर ज़्यादा एक्सपेंड हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। बल्क मॉडुलस एक रिलेशनशिप है जिसको हम कहते हैं delta V upon delta P, उससे भी यहाँ कोई मतलब नहीं है क्योंकि कोई ऑयल उसके ऊपर प्रेशर नहीं डाल रहा, ना उसका वॉल्यूम बढ़ा रहा है। नेक्स्ट है triple point of the substance causes. Triple point आपको पता है, ट्रिपल पॉइंट जो सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है हमें रियल लाइफ में, वो देखने को मिलता है वाटर पे। यहाँ के कोर्स में आपने उसको पढ़ा भी होगा, सर ने डिटेल में उसको समझाया होगा। ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर हम ज़्यादातर देखते हैं। कैसा ग्राफ बनता है, ऐसा कुछ ग्राफ बनता है। यहाँ क्या होता है, हम यहाँ पर लेते हैं हम टेम्परेचर, यहाँ पे हम लेते हैं स्टेट, ऐसे करके बनता है। और ये ग्राफ में कुछ ऐसी शेप हमें देखने को मिलती है कि यहाँ पे ऐसे होता है, फिर ऐसे, और कुछ उसके बाद ये इस तरह से ऐसे मिलता है। तीन यहाँ पे डिफरेंट आपको फेजेस यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। ये जो पॉइंट होता है इसी को हम बोलते हैं ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर।
Triple point of water. Triple point of water का मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि ये वो टेम्परेचर है और ये होता कितना ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर, ये होता है 73.12 केल्विन, 73 सॉरी 273.12 केल्विन, 273.12 केल्विन का मतलब हो गया 0 डिग्री सेल्सियस बिल्कुल, ठीक है। तो सॉरी हंड्रेड पे, हंड्रेड पे, एक सेकंड, हंड्रेड पे हो गया ये, hundred plus two seventy, three seventy three point one two kelvin. यहाँ पर आपका ट्रिपल पॉइंट मिल जाता है इस टेम्परेचर पे, यानी ट्रिपल पॉइंट का मीनिंग क्या हुआ कि यहाँ पे आपका ये वाला अगर आपका लिक्विड फेज है, ये वाला सॉलिड फेज है, ये वाला आपका गैस फेज है, तो वाटर आपको तीनों फॉर्म में मिलेगा, आइस यानी कि सॉलिड, वाटर यानी कि लिक्विड <coughs> और तीसरा गैस यानी कि वेपर। तीनों फॉर्म में यहाँ पे कोएग्जिस्ट करता है। कोएग्जिस्ट का मतलब आपको सर ने उस टाइम समझाया होगा, थोड़ा सा भी टेम्परेचर इधर उधर करोगे तो फिर से अपनी इधर की या इधर की ऊपर नीचे का फेस पकड़ लेगा वो, वो नहीं करने देना। तो यहाँ पे ट्रिपल पॉइंट में क्या होता है, लिक्विड सॉलिड वेपर तीनों रहते हैं, one two and three, correct answer आपका हो गया। सारे बहुत जल्दी टिक मार्क करने वाले क्वेश्चन थे ये, थ्योरेटिकल क्वेश्चन थे ज़्यादातर, तो न्यूमेरिकल पोर्शन बिल्कुल था ही नहीं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर क्या है, पूछा गया है कि लेटेंट हीट जो है that correspond to the heat at constant. अब अगर आपने हीट वाले चैप्टर को ध्यान से पढ़ा होगा, हीट ट्रांसफर को, तो हीट ट्रांसफर में आपको पता है क्या कि दो तरह की हमारे पास हीट होती है। एक तो होती है हमारे पास जो है स्पेसिफिक हीट, एक होती है हमारे पास लेटेंट हीट। स्पेसिफिक हीट का मतलब क्या होता है? स्पेसिफिक हीट का मतलब होता है कि कोई ऑब्जेक्ट है जैसे वाटर है, वाटर वाटर स्टेट में ही रहे लेकिन उसका क्या हो जाए, टेम्परेचर रेज कर जाए। लेटेंट हीट में क्या हो जाता है कि टेम्परेचर कांस्टेंट हो जाए लेकिन स्टेट चेंज कर जाए। जैसे आप 100 डिग्री सेल्सियस पे देखो वाटर को बॉईल करोगे तो क्या हो जाएगा, उसका फेस चेंज हो जाएगा। लेकिन आपको पता है 100 डिग्री सेल्सियस पर कब चेंज हो रहा है, जब प्रेशर आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर ही आपका बना हुआ है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर क्या है, यानी कि टेम्परेचर आपने कांस्टेंट करना तो ऑप्शन ए तो सही हो गया, बट कोई इसमें यह भी कह सकता है कि टेम्परेचर के साथ प्रेशर क्यों नहीं आया ऑप्शन में, क्योंकि टेम्परेचर और प्रेशर दोनों कांस्टेंट है ना। तो अगर आप देखिए कभी भी अगर कोई ऑब्जेक्ट जस्ट जब चेंज हो जाता है, लेटेंट हीट उस पर लग रही है उस टाइम वो चेंज हो गया, समझिए आइस है वो वाटर में चेंज हो गई, तो आइस जो होती है इतनी सी जगह में आ जाती है, वो वॉल्यूम कम घेरती है, वॉल्यूम कम ऑक्यूपाई करती है, इसका मतलब क्या हो गया, उस पर प्रेशर ज़्यादा लग रहा है, सॉरी कम लग रहा है, क्योंकि ये क्या है, पी और वी क्या होता है आपस में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। क्या बोलते हैं हम इसको, Boyle's law, sorry Charles law, Charles law, ठीक है। तो ये जो है अगर यहाँ पे उसकी जो है प्रेशर भी वहाँ पे चेंज हो जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि वो कब तक प्रेशर, प्रेशर कांस्टेंट था, जब तक ये टेम्परेचर राइज कर रहा था। एक बार 100 डिग्री सेल्सियस से ही वो आइस से वाटर पे पहुँच रहा है, सॉरी 100 डिग्री सेल्सियस पे ही वो वाटर से वाटर वेपर में पहुँच रहा है, तो उस टाइम पर सिर्फ टेम्परेचर कांस्टेंट होना चाहिए, प्रेशर कांस्टेंट नहीं होगा। कोई भी सारे ऑप्शन जो है बाकी सारे इनकरेक्ट होंगे। नेक्स्ट देखिए फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो सभी को पता है आइंस्टीन को फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए जो है इनको जो है मिला था। कई लोगों को इसमें लेके कन्फ्यूजन भी होता है। वो कन्फ्यूजन क्या होता है कि इन्होंने जो आइंस्टीन ने जब वो दी थी अपनी जो थ्योरी दी थी, जिस थ्योरी में उन्होंने कहा था कि H equal to M V होता है, सॉरी कि lambda equals to H upon M V होता है और E equals to M C square जो बहुत ही फेमस फॉर्मूला है, इनमें से किसी के लिए भी आइंस्टाइन को जो है नोबेल नहीं मिला था। नोबेल उनको मिला था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या, जहाँ पर उन्होंने बताया था कि लाइट जो है एक्चुअल में वो सिर्फ वेव नेचर नहीं है, लाइट जो पार्टिकल नेचर है। हालांकि इसको लेके आगे बहुत बहस चली और फिर डी ब्रोली को लास्ट में नोबेल केवल ये बताने के लिए मिल गया था कि उसका दोनों नेचर होता है, तो वो एक अलग चीज़ है। बट आइंस्टीन को जो नोबेल मिला था वो इसके लिए मिला था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए, जहाँ पर उन्होंने बताया था कि लाइट जो उसके अंदर पार्टिकल इफेक्ट भी है, वेव पार्टिकल इफेक्ट है उसमें, उसका वेव नेचर नहीं होता है। पार्टिकल्स में उसके वो फोटोन एमिट करता है, फोटोन्स क्या करते हैं, उनके पास एनर्जी होती है और एनर्जी है तो वो क्या करते हैं, वो एक तरह से जैसे इलेक्ट्रिक चार्जेस चल रहे हैं इस तरह से काम करते हैं। यही था हमारा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। सेकंड क्या है, इन्होंने कुछ इसमें फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में डिटेल में थ्योरीज दी थी आइंस्टीन ने। वो थ्योरीज क्या थी, पहली थ्योरीज में लिखा हुआ है कि हर मेटल के लिए एक थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी होती है न्यू नॉट, जिसके बिना, जिसके नीचे क्या होगा, ये इफेक्ट हमें जो है ऑब्जर्व किया, ये इफेक्ट जो हमें ऑब्जर्व नहीं होगा। ये सही बात है बिल्कुल कि एक फ्रीक्वेंसी होती है उसके ऊपर वाली फ्रीक्वेंसी आप कैच कर पाते हो, ये भी बिल्कुल सही है। थर्ड देखते हैं क्या कि काइनेटिक एनर्जी होती है इजेक्टेड इलेक्ट्रॉन्स की, यानी फ्रीक्वेंसी क्या आपकी थ्रेशोल्ड से ज़्यादा हो गई, nu greater than nu naught लिखा हुआ है, फ्रीक्वेंसी आपकी थ्रेशोल्ड से ज़्यादा हो गई, फ्रीक्वेंसी यहाँ डिटेक्ट होगी। अब लिखा है इसके ऊपर जाने पे काइनेटिक एनर्जी जो होगी इजेक्टेड इलेक्ट्रॉन्स की वो चेंज नहीं होगी। भाई आप कभी भी फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे, ज़्यादा फ्रीक्वेंसी से एमिट करोगे, आपकी काइनेटिक एनर्जी तो लगातार बढ़ेगी, तो उसका इस चीज़ से तो कोई मतलब ही नहीं है कि थ्रेशोल्ड से कम है ज़्यादा है, काइनेटिक एनर्जी हमेशा बढ़ेगी। तो ये स्टेटमेंट हो गया आपका गलत, यानी हमारे लिए सही, क्योंकि यहाँ पूछा था नॉट करेक्ट. और डी ऑप्शन क्या है, number of electrons ejected is proportional to the intensity of the incident light. सही बात है, लाइट आपकी जितनी ज़्यादा इंटेंसिटी से आ रही होगी, इंटेंसिटी का मतलब आपको पता है तीव्रता, तो जितनी ज़्यादा तीव्रता से लाइट आपकी आ रही होगी उतने ज़्यादा यानी उसमें इलेक्ट्रॉन होंगे। यही आइंस्टाइन की थ्योरी थी। आइंस्टाइन ने ये तो कहा था कि भाई लाइट क्या है वो पार्टिकल से मिलकर बनी है, उसमें इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन ये सारी चीज़ें। तो सही बात है कि उसमें जो है वो वो पार्टिकल्स भी बढ़ जाएंगे अगर इंटेंसिटी लाइट की बढ़ गई तो। तो ये भी जो है सही स्टेटमेंट है, लेकिन करेक्ट आंसर हमारे लिए क्या है वो ये वाला है, ये हमारे हमारे लिए ये करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमें जो फिजिक्स का मिला देखने को वो जो है आई थिंक मुझे तो लग रहा है शायद ये लास्ट क्वेश्चन ही है फिजिक्स का। हमें जो नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ ये हमारे लास्ट क्वेश्चन थे, इतने क्वेश्चन हमें फिजिक्स के आए थे इस बार। तो आप देख सकते हैं बारह क्वेश्चन यहाँ पर मैंने टोटल करा दिए हैं, जिनसे आपको ट्वेंटी फोर मार्क्स आपको ईजिली मिल सकते थे। अब थोड़ी सी आपको आगे की भी इन्फॉर्मेशन दे दूँ, अगर आपका जो है CAPF में कोई भी आपको प्रॉब्लम आई है इस बार, जो आपका पेपर अच्छा नहीं हुआ या आप नेक्स्ट टाइम प्रिपेयर करना चाहते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि CAPF के लिए जो है हमारा रिकॉर्डेड कोर्स आपको अवेलेबल मिल जाएगा, और साथ में करंटली हमारा जो है एनडीए के लिए जो प्रिपेयर कर रहे हैं, एनडीए के लिए भी हमारा जो है बैच यहाँ पर, एनडीए के लिए भी जो हमारा कोर्स यहाँ पर चल रहा है, जो पेन ड्राइव और ऑनलाइन मोड दोनों में अवेलेबल है। और जैसे शुरू से हम प्रॉमिस करते आ रहे हैं कि एनडीए के लिए हम वो इंस्टीट्यूट नहीं है जो केवल रिटर्न करवाएंगे, रिटर्न प्लस एसएसबी दोनों के लिए हमारे यहाँ पर रहेगा और कोई इसके लिए सेपरेट फ़ी भी नहीं है रिटर्न प्लस एसएसबी के लिए। हमारा जो दोनों यहाँ पर एनडीए के उसमें इंक्लूड रहेगा, आप किसी भी मोड में इसको परचेज कर सकते हैं। अगर इसकी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो नीचे जो नंबर चल रहे हैं आप उन पर कॉल कर सकते हो, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन देखने के बाद आपको इतना तो समझ आ गया होगा कि आपको बहुत बेसिक बेसिक नॉलेज की जरूरत थी। सिर्फ एक दो क्वेश्चन थे जिनमें आपको सारे ऑप्शन को स्टडी करना पड़ रहा था, फिर भी मैंने डिटेल एक्सप्लेनेशन दे दी है, ठीक है। तो अगर आप जो नेक्स्ट टाइम के लिए अच्छे से प्रिपेयर करिए, ठीक है। तब तक मैं चलता हूँ। Thank you, जय हिंद, जय भारत।